नमस्कार दोस्तों, आज है 31 January 2024 और 31 जनवरी का जो भी इंपॉर्टेंट Current Affair है उसको अपन डिटेल एनालिसिस और स्टैटिक gk के साथ इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को अंत तक ध्यान से देखिएगा। अंत में मैं आपसे कुछ क्वेश्चन पूछूंगा जिनके आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देने हैं। आपको पता है अपने इस यूट्यूब चैनल पर Daily Current Affair नाम से सुबह छह बजे क्लास आती है, जिसमें उस दिन के Current Affair को अपन डिटेल एनालिसिस और स्टैटिक gk के साथ कवर करते हैं। उसी कड़ी के अंदर अपन ने इकतालीस क्लासें आज तक ले ली है, ये इकतालीसवीं क्लास है। तो प्रतिदिन आपको क्लास मिलती है, उसके लिए ज़्यादा कुछ नहीं करना है, चैनल के साथ अभी जुड़ जाना, लाल वाला बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करके। चलिए आज की क्लास को अपन बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है, गणतंत्र दिवस परेड 2024 में किस मंत्रालय की झांकी को सर्वश्रेष्ठ झांकी का अवार्ड मिला है? तो संस्कृति मंत्रालय। जो संस्कृति मंत्रालय है उसकी झांकी को गणतंत्र दिवस परेड 2024 के अंदर सर्वश्रेष्ठ झांकी का अवार्ड मिला है। प्रतिवर्ष जब अपन गणतंत्र दिवस की परेड करते हैं तो उस समय प्रत्येक राज्य और प्रत्येक मंत्रालय के द्वारा एक झांकी प्रस्तुत की जाती है और उन सभी झांकियों में जो सबसे अच्छी झांकी होती है उसको सर्वश्रेष्ठ झांकी का अवार्ड मिलता है। इस बार संस्कृति मंत्रालय की झांकी को सर्वश्रेष्ठ झांकी का अवार्ड मिला था। ये अवार्ड कौन देता है उसको अपन डिटेल एनालिसिस के साथ कवर कर लेते हैं। Indira Gandhi National Centre for Arts के द्वारा घोषणा की जाती है। जो Indira Gandhi National Centre for Arts है वो प्रत्येक झांकी का विश्लेषण करती है और उसके बाद में जो सर्वश्रेष्ठ झांकी होती है उसको अवार्ड देती है। संस्कृति मंत्रालय की झांकी की थीम क्या है? ये दो थीमें मैं आपको पढ़ाऊंगा जो अलग अलग है। पहली आपको पढ़नी है संस्कृति मंत्रालय की झांकी की थीम, उसके बाद जो गणतंत्रता दिवस मनाया था उसकी थीम क्या रखी गई थी, तो दोनों थीमें अलग अलग पढ़नी है। तो संस्कृति मंत्रालय की झांकी की थीम थी भारत लोकतंत्र की जननी, India the mother of democracy. वर्तमान में संस्कृति मंत्री कौन है? तो किशन रेड्डी वर्तमान में संस्कृति मंत्री है। ये झांकी की एक तस्वीर है, यहाँ पर संस्कृति मंत्रालय लिखा हुआ है। अगला, Indira Gandhi National Centre for Arts की स्थापना उन्नीस सौ पिचासी के अंदर की गई थी और ये केंद्रीय संस्कृति मंत्रालय के तहत स्वायत्त संस्थान है। गणतंत्र दिवस 2024 की थीम थी, दो थीम थी। पहली थीम थी विकसित भारत और दूसरी थीम थी भारत लोकतंत्र की मातृका। गणतंत्र दिवस 2024 के अंदर मुख्य अतिथि के रूप में भारत के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रो आए थे। 2024 में भारत ने अपना पिचहत्तरवां गणतंत्र दिवस मनाया था। यहाँ पर लिखा हुआ है पिचहत्तरवां रिपब्लिक डे जनवरी 26। अगला क्वेश्चन, हिम तेंदुआ रिपोर्ट 2024, यानी अभी हिम तेंदुआ रिपोर्ट आई थी कल, उसके अनुसार भारत में हिम तेंदुओं की संख्या कितनी है? तो 718। हिम तेंदुआ रिपोर्ट 2024 के अनुसार भारत में हिम तेंदुओं की संख्या 718 है। केंद्रीय पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन जो मंत्री हैं भूपेंद्र यादव, उन्होंने भारत में हिम तेंदुओं की स्थिति पर एक रिपोर्ट जारी की है। इस रिपोर्ट के अनुसार भारत में हिम तेंदुओं की संख्या 718 है। हिम तेंदुआ यानी बर्फ में रहने वाला तेंदुआ होता है, जिसकी ये फोटो है, इसको आप देख लेना। अगर किसी चीज के ऊपर फोटो देखते हैं तो वो लंबे टाइम तक रिकॉल होता रहता है। राज्यों के अंदर हिम तेंदुओं की संख्या कैसी है, यानी कल जो रिपोर्ट आई थी उसमें जो 718 हिम तेंदुए थे, तो किस राज्य में कितने हिम तेंदुए उसको अपन एक बार चर्चा कर लेते हैं। लद्दाख में सबसे अधिक चार सौ सतहत्तर तेंदुए हैं, उत्तराखंड में 124, हिमाचल प्रदेश में इक्यावन, अरुणाचल प्रदेश में 36, सिक्किम में 21 और जम्मू तथा कश्मीर में 9। इस प्रकार 718 टोटल हिम तेंदुए हैं। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं।
अजाली एसोमानी किस देश के राष्ट्रपति बने हैं? जो अंजाली एसोमानी है वो कोमोरोस देश के नए राष्ट्रपति बने हैं, कल ही नियुक्त हुए हैं। तो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर चार कोमोरोस। अजाली एसोमानी ने तिरसठ प्रतिशत वोट हासिल करके चौथी बार कोमोरोस के राष्ट्रपति बने हैं, तो इंपॉर्टेंट है ये है, ये चौथी बार कोमोरोस के राष्ट्रपति बने हैं। विपक्ष ने मतदान का बहिष्कार कर, करते हुए इसे कटकपूर्ण बताया है। अजाली ओसामानी जो है वो उन्नीस सौ निन्यानवे से सत्ता संभाली हुई है इन्होंने, ये उनकी फोटो है, तो इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है। कोमोरोस देश की बात हुई है तो इसके बारे में थोड़ा स्टेटिक्स gk कवर कर लेते हैं। अफ्रीका महाद्वीप में स्थित देश है ये। मैंने वर्ल्ड का जो मैप लगाया है उसके अंदर आपको पता होना चाहिए, एशिया महाद्वीप है, ये यूरोप महाद्वीप है, ये अफ्रीका महाद्वीप है। अफ्रीका महाद्वीप के अंदर यहाँ पर ये देश स्थित है, ठीक है। ये मेडागास्कर द्वीप है और जो मेडागास्कर द्वीप और जो अफ्रीका की मुख्य भूमि है उसके बीच में एक छोटा सा द्वीप है कोमोरोस नाम से, ठीक है। तो इसको आप ध्यान रखना है, ये कोमोरोस है। महाद्वीप का क्षेत्रफल की दृष्टि से तीसरा सबसे छोटा देश है, तीसरा सबसे छोटा है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना, लाइन को अच्छे से पढ़ लेना। राजधानी है मोरोनी, ठीक है, मोरोनी इसकी राजधानी है। मुद्रा कोमोरियन फ्रैंक चलता है यहाँ पर, कोमोरियन फ्रैंक मुद्रा के रूप में चलता है। राजधानी मोरोनी है। महाद्वीप का तीसरा सबसे छोटा देश है, कौन से महाद्वीप का? तो अफ्रीका महाद्वीप का। कोमोरोस के बारे में ये स्टेटिक्स gk आप कवर कर लेना। अभी हाल ही में की गई अंतर्राष्ट्रीय नियुक्तियां कौन कौन सी, यानी अंतर्राष्ट्रीय नियुक्तियों के बारे में चर्चा करेंगे। अपन ने पिछले क्वेश्चन में अंतर्राष्ट्रीय नियुक्तियां ही पढ़ी है तो उससे रिलेटेड ही अपन कवर करेंगे। तो बर्नार्ड अरेवेलो जो है वो ग्वाटेमाला के नए राष्ट्रपति बने हैं, ये है बर्नार्ड अरेवेलो। लाई चिंग ते है वो ताइवान के नए राष्ट्रपति बने हैं, ये है लाई चिंग ते। शेख हसीना है वो बांग्लादेश के नए प्रधानमंत्री बनी है, ये शेख हसीना की फोटो है। सेरिंग टोप के भूटान के नए प्रधानमंत्री बने हैं, ये है सेरिंग टोप को। फेलिक्स तसेसिकेदी है वो डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कोंगो के नए राष्ट्रपति बने हैं। Sheikh Mishal Al Ahmad Al Jaber Al Sabah, ये एक ही नाम है, ये कुवैत के अमीर बने हैं। अब्देल फतेल अल सीसी है वो मिस्र के नए राष्ट्रपति बने हैं, जिस मिस्र को इजिप्ट भी अपन बोलते हैं। एड्री राजोएलिना है वो मेडागास्कर के नए राष्ट्रपति बने हैं और जेवियल माइली जो है वो अर्जेंटीना के नए राष्ट्रपति बने हैं। तो भी पिछले कुछ दिनों में ये अंतर्राष्ट्रीय इंपॉर्टेंट नियुक्तियां हुई है और नई नियुक्ति भी अपन ने कवर कर ली है। अगर आपको वीडियो की क्वालिटी और कंटेंट की क्वालिटी पसंद आ रही है, आपको अगर मेरी मेहनत अच्छी लग रही है तो लाल वाला बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, बेल वाला आइकन प्रेस कर लेना, जिससे प्रतिदिन सुबह छह बजे आपको Current Affair की क्लास की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। इसके अलावा भी जो करंट के अलग अलग टॉपिक्स है उस पर अपन शॉर्ट वीडियो लाते रहते हैं और जो इंपॉर्टेंट ज्योग्राफी, पॉलिटी, हिस्ट्री और जो भी अदर सब्जेक्ट है उन पर जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होते हैं उन पर क्वेश्चन वगैरह हो गए, शॉर्ट नोट्स वगैरह हो गए, वो भी अपन कवर करते हैं। तो वो देखने के लिए आप प्लेलिस्ट सेक्शन पे जाना, वहाँ पर अलग अलग बुक्स की और अलग अलग सब्जेक्ट की प्लेलिस्ट बन रखी है, वहाँ से भी आप वीडियो चेकआउट करके आप अपनी तैयारी को अच्छी कर सकते हो। किसी भी प्रकार की सूचना या नोटिफिकेशन चाहिए या कोई भी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो वो Telegram channel पे मिलती है। Telegram channel की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहां से आप Telegram channel को जरूर ज्वाइन कर लेना। अगला क्वेश्चन, चंडीगढ़ विश्वविद्यालय के कुलपति सतनाम सिंह सिंधु को किस सदन के लिए मनोनीत किया गया है? तो सतनाम सिंह सिंधु को राज्यसभा के लिए मनोनीत किया गया। आपको पता है मनोनीत केवल राज्यसभा सदन में ही किया जाता है, तो राज्यसभा के अंदर जो सतनाम सिंह सिंधु है उसको नया मनोनीत किया गया है। पूरा मैटर क्या है डिटेल एनालिसिस के साथ कवर कर लेते हैं। भारत के प्रमुख शिक्षाविदों में एक सतनाम सिंह सिंधु को राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा के सदस्य के रूप में मनोनीत किया गया है। ये सतनाम सिंह की एक फोटो है। साल 2001 में मोहाली के लाडरा में चंडीगढ़ ग्रुप ऑफ कॉलेज की नींव रखी थी। सतनाम सिंह सिंधु सांप्रदायिक सद्भाव को आगे बढ़ाने के लिए दो गैर सरकारी संगठन इंडियन माइनॉरिटी फाउंडेशन और न्यू इंडिया डेवलपमेंट जिसको एनआईडी बोलते हैं, ये दो फाउंडेशन भी ये चलाते हैं। तो शिक्षा के क्षेत्र में और सांप्रदायिक सद्भाव में अच्छा कार्य कर रहे हैं। इनके लिए भारत के राष्ट्रपति ने सतनाम सिंह सिंधु को जो राज्यसभा है उसके सदस्य के रूप में मनोनीत किया है। बात अगर राज्यसभा की हुई है तो उसके बारे में थोड़े इंपॉर्टेंट फैक्ट जान लेते हैं। राज्यसभा के बारे में महत्वपूर्ण तथ्य जान लेते हैं। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 80 राज्यसभा के गठन का प्रावधान करता है। राज्यसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या 250 हो सकती है, परंतु वर्तमान में 245 है। इसमें 12 सदस्य को राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत किया जाता है, जो कि साहित्यिक, विज्ञान, कला, समाज सेवा से संबंधित क्षेत्रों से मनोनीत किया जाता है और इन्हीं 12 सदस्यों की श्रेणी के अंदर सतनाम को भी मनोनीत किया गया है। इसके अलावा राज्यसभा में एससी और एसटी के लिए कोई अलग से सीटों का आरक्षण नहीं किया गया है। इन जिसका राज्यसभा में एक स्थायी सदन है जिसका विघटन नहीं होता है, ठीक है, ये यहाँ पर थोड़ा मिसप्रिंट हुआ है। जो राज्यसभा है वो एक स्थायी सदन है जिसका कभी भी विघटन नहीं होता है और ये अपर हाउस है। लोअर हाउस लोकसभा होता है, लोकसभा अस्थायी सदन होता है। राज्यसभा में एक तिहाई सदस्य हर दूसरे वर्ष सेवानिवृत्त होते हैं, यानी एक बटा तीन जो सदस्य है, प्रत्येक तैंतीस प्रतिशत जो सदस्य हैं वो प्रत्येक दो वर्ष बाद सेवानिवृत्त होते हैं और उनकी जगह नए सदस्य आते हैं। इसीलिए स्थायी सदन है क्योंकि इसमें सारे सदस्य एक साथ सेवानिवृत्त नहीं होते हैं। वर्तमान राज्यसभा के सभापति, राज्यसभा में जो सभापति वो हमेशा उपराष्ट्रपति होते हैं और वर्तमान में उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ हैं। तो वर्तमान में भी राज्यसभा के जो सभापति हैं वो कौन है? जगदीप धनखड़ हैं। वर्तमान में राज्यसभा के उपसभापति कौन है? हरिवंश नारायण सिंह। हरिवंश नारायण सिंह वर्तमान में राज्यसभा के उपसभापति हैं। ये एक सदन की फोटो मैंने यहाँ पर डाली है। अगला क्वेश्चन, भारत ऊर्जा सप्ताह का दूसरा संस्करण किस राज्य में आयोजित किया जाएगा? तो गोवा के अंदर। जो भारत ऊर्जा सप्ताह है उसका जो दूसरा संस्करण है वो गोवा में आयोजित किया जाएगा। भारत ऊर्जा सप्ताह का दूसरा संस्करण 6 से 9 फरवरी 2024 तक गोवा में होगा। तो 6 से 9 फरवरी के मध्य गोवा के अंदर होगा। ये मैंने फोटो पे लगाई जिसमें यही लिखा है, भारत ऊर्जा सप्ताह का दूसरा संस्करण गोवा में होगा। भारतीय ऊर्जा सप्ताह भारत सरकार के पेट्रोलियम प्राकृतिक गैस मंत्रालय और भारतीय पेट्रोलियम उद्योग महासंघ के द्वारा आयोजित किया जाता है। इस कार्यक्रम में ऊर्जा के क्षेत्र में भविष्य पर चर्चा की जाएगी, यानी ऊर्जा का भविष्य क्या है उस पर चर्चा की जाएगी।
प्रमुख राष्ट्रीय सम्मेलन, ये जो सम्मेलन हो रहा है एक राष्ट्रीय सम्मेलन है, अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन नहीं है। भारत ऊर्जा सप्ताह एक राष्ट्रीय है सम्मेलन है। तो पिछले कुछ दिनों के अंदर अपन ने प्रमुख राष्ट्रीय सम्मेलन कौन कौन से देखे हैं उन पर एक बार वापस रिवाइज मार लेते हैं। विंग्स इंडिया 2024 है वो हैदराबाद के अंदर आयोजित हुआ। राष्ट्रीय युवा सम्मेलन भी नासिक महाराष्ट्र के अंदर हुआ था। विश्व कॉफी सम्मेलन 2023 है वो बेंगलुरु के अंदर हुआ था। सेमिकॉन इंडिया 2023 है वो गांधीनगर गुजरात में हुआ था। अंतर्राष्ट्रीय एरो स्पेस सम्मेलन 2023 है वो ग्वालियर के अंदर हुआ था। राष्ट्रीय मत्स्य किसान दिवस सम्मेलन 2023 है वो महाबलीपुरम में हुआ था। एशिया पेट्रोकेमिकल उद्योग सम्मेलन 2023 है वो नई दिल्ली के अंदर हुआ था। पारंपरिक औषधि वैश्विक शिखर सम्मेलन भी गांधीनगर में हुआ था। वैश्विक बौद्ध शिखर सम्मेलन 2023 है वो नई दिल्ली के अंदर हुआ था। सातवां अंतर्राष्ट्रीय धर्म धम सम्मेलन है वो भोपाल के अंदर हुआ था। ये पिछले कुछ दिनों के अंदर राष्ट्रीय सम्मेलन हुए थे, इसके अंदर नया ये अपडेट कर लेना। भारत ऊर्जा सप्ताह का दूसरा संस्करण गोवा के अंदर होगा। अगला क्वेश्चन, शरत चौहान किस केंद्र शासित प्रदेश के मुख्य सचिव बने हैं? शरत चौहान को कल एक नई नियुक्ति दी गई थी मुख्य सचिव के रूप में। वो पुडुचेरी केंद्र शासित प्रदेश, जो पुडुचेरी केंद्र शासित प्रदेश है उसके नए मुख्य सचिव बने हैं शरत चौहान। ये शरत चौहान की फोटो है, इनके बारे में थोड़ा जान लेते हैं कौन है ये। उन्नीस सौ चौरानवे बैच के अनुभवी आईएएस अधिकारी शरत चौहान को केंद्रीय गृह मंत्रालय के द्वारा पुडुचेरी का नया मुख्य सचिव नियुक्त किया गया है। उन्होंने वर्तमान सचिव राजीव वर्मा का स्थान लिया है। यानी पुडुचेरी के इनसे पहले जो सचिव थे वो राजीव वर्मा थे, उनकी जगह शरत चौहान नए बने हैं। राजीव वर्मा जो थे उनको फिर कहां पर भेजा गया? तो राजीव वर्मा को चंडीगढ़ प्रशासक के सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया है। इंपॉर्टेंट ध्यान रखना है। बात पुडुचेरी की हुई है तो उनके बारे में थोड़ा स्टेटिक्स gk जान लेते हैं। पुडुचेरी एक केंद्र शासित प्रदेश है, आप जानते हो, जिसकी राजधानी पांडिचेरी है। पुडुचेरी की राजधानी पांडिचेरी है। उपराज्यपाल कौन है? तो तमिलिसाई सुंदरराजन उपराज्यपाल है। मुख्यमंत्री है एन रंगास्वामी। ये एन रंगास्वामी की फोटो है। पुडुचेरी के अंदर विधानसभा की 30 सीटें हैं, राज्यसभा की एक सीट है और लोकसभा की एक सीट है। ये पुडुचेरी के बारे में थोड़ा स्टेटिक्स gk था जिसको आप कवर करोगे। हाल ही में कुछ महत्वपूर्ण जो नियुक्तियां हुई है उनके बारे में जान लेते हैं, क्योंकि ये भी अपन एक महत्वपूर्ण नियुक्ति पड़ी है। शरद चौहान है वो मुख्य सचिव बने हैं पुडुचेरी केंद्र शासित प्रदेश के। तो कुछ नियुक्तियां अपन देख लेते हैं। रक्षा मंत्रालय के महानिदेशक के रूप में समीर कुमार सिन्हा को नियुक्त किया गया है। पेप्सिको इंडिया के नए सीईओ बने हैं जागृत कोटेचा। बिम्स्टेक के महासचिव बने हैं इंद्रमणि पांडे। यूपीएससी के एक नए सदस्य के रूप में शीलवर्धन सिंह ने भी नियुक्ति ली है। भूटान के प्रधानमंत्री बनी है सेरिंग टोबगे। महाराष्ट्र की पहली महिला डीजीपी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है, रश्मि शुक्ला बने हैं। यूरोपीय निवेश बैंक की अध्यक्ष नादिया केल्विनो बने हैं। विदेश मंत्रालय के नए प्रवक्ता रणधीर जायसवाल बने हैं। डब्ल्यूटीओ में भारत के अगले राजदूत सेंथिल पांड्यन सी बनेंगे। दक्षिण नौसेना कमान के चीफ ऑफ स्टाफ बने हैं उपुल कुंडू। तो ये अपन ने महत्वपूर्ण नियुक्तियां पहले पढ़ी थी, उसके अंदर एक नई महत्वपूर्ण नियुक्ति भी आप ऐड कर लेना। अगला क्वेश्चन, किस संगठन ने भारत के मराठा सैन्य परिदृश्य को विश्व विरासत सूची में शामिल करने के लिए नामांकित किया है? तो यूनेस्को। यूनेस्को जो है उसने जो मराठा सैन्य परिदृश्य है उसको अपनी सूची में शामिल करने के लिए नामांकित किया है। ठीक है, 2024-25 के लिए यूनेस्को ने भारत के मराठा सैन्य परिदृश्य को विश्व विरासत सूची में शामिल करने के लिए नामांकित किया है। मराठा सैन्य परिदृश्य में बारह भाग है, टोटल बारह भाग है। ये उस एक फोटो मैंने यहाँ पर डाली है जो मराठा सैन्य परिदृश्य है। बारह भाग कौन कौन से हैं? महाराष्ट्र के सलेर किला, शिवनेरी किला, खंडेरी किला, रायगढ़, प्रतापगढ़, स्वर्णदुर्ग, लोहागढ़, पन्हाला किला, विजयदुर्ग, सिंधुदुर्ग और तमिलनाडु में जिंजी किला जो है वो ये मराठा सैन्य परिदृश्य के भाग हैं। और इन बारह भागों को 2024-25 में यूनेस्को ने अपनी सूची में विश्व विरासत की सूची में शामिल करने के लिए नामांकित किया है। भारत के मराठा सैन्य परिदृश्य का विकास सत्रहवीं और उन्नीसवीं शताब्दी के मध्य हुआ था। विश्व धरोहर स्थल वे स्थान है जिसे यूनेस्को के द्वारा इसके महत्वपूर्ण सांस्कृतिक या भौतिक मूल्य के लिए स्वीकार किया जाता है। वर्तमान के अंदर भारत के अंदर बयालीस यूनेस्को विरासत स्थल हैं, जिसमें से चौंतीस सांस्कृतिक रूप से हैं, सात प्राकृतिक रूप से हैं और एक जो है वो सांस्कृतिक और प्राकृतिक दोनों रूप से संयोजित हैं। तो टोटल बयालीस यूनेस्को विरासत शामिल है और उसके अंदर जो मराठा सैन्य परिदृश्य है उसको यूनेस्को के अंदर शामिल करने के लिए भारत की ओर से नामांकित किया गया है। यूनेस्को के बारे में कुछ थोड़ा स्टैटिस्टिक्स gk जान लेते हैं। यूनेस्को की फुल फॉर्म यहाँ पर लिखी हुई है, United Nation Educational Scientification and Cultural Organisation UNESCO की फुल फॉर्म होती है। यूनेस्को की स्थापना 16 नवंबर 1945 को हुई थी। मुख्यालय पेरिस फ्रांस के अंदर है। महानिदेशक आड्रे अंजोले हैं। एक सौ तिरानवे सदस्य देश हैं और ग्यारह सहयोगी सदस्य हैं। संयुक्त राष्ट्र यूएनए की एक विशेष एजेंसी है। इसका कार्य शिक्षा, प्रकृति तथा समाज विज्ञान, संस्कृति तथा संचार के माध्यम से अंतर्राष्ट्रीय शांति को बढ़ावा देना इसका मुख्य कार्य है। अगला क्वेश्चन, टी आर ए आई के अध्यक्ष कौन बने हैं? टी आर आई का फुल फॉर्म होता है telecom regulatory authority of India. उसके नए अध्यक्ष बने हैं अनिल लाहोटी। अनिल लाहोटी टी आर ए आई के नए अध्यक्ष बने हैं। अनिल कुमार लाहोटी को भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण, ठीक है, telecom regulatory authority of India के अध्यक्ष नियुक्त किए गए हैं। इन्होंने पीडी बागेला का स्थान लिया है। इससे पहले टीआरआई के अध्यक्ष पीडी बागेला थे। इनकी नियुक्ति तीन साल की अवधि के लिए या तीन साल से पहले अगर इनकी पैंसठ वर्ष की आयु पूर्ण हो जाती है तो इनका कार्यकाल समाप्त हो जाएगा। ये है अनिल कुमार लाहोटी। भारतीय दूरसंचार नियामक telecom regulatory authority of India, ये भारत में दूरसंचार क्षेत्र का नियामक है जिसकी स्थापना 20 जनवरी उन्नीस सौ सत्तानवे को हुई थी, जिसका मुख्यालय नई दिल्ली में। ये मुख्यालय के सामने की एक फोटो है। पॉलिटिकल हिस्ट्री ऑफ असम, पुस्तक का पहला खंड किसने जारी किया है? वो हिमंत बिस्वा शर्मा ने किया है। पॉलिटिकल हिस्ट्री ऑफ असम पुस्तक का पहला खंड कल ही विमोचित हुआ है हिमंत बिस्वा शर्मा के द्वारा। हिमंत बिस्वा शर्मा है वो असम के मुख्यमंत्री हैं। पूरा मैटर क्या है डिटेल एनालिसिस से अपन कवर कर लेते हैं। असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा शर्मा ने पॉलिटिकल हिस्ट्री ऑफ असम उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ इकहत्तर के बीच की जो पॉलिटिकल हिस्ट्री है उसका पहला संस्करण खंड एक जारी कर दिया है। इस पुस्तक में असम की राजनीतिक इतिहास के बारे में बताया गया है और जो पार्ट फर्स्ट है खंड एक है उसके अंदर उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ इकहत्तर के बीच की जो राजनीति है उसके बारे में समझाया गया है। दो हज़ार पच्चीस तक पॉलिटिकल हिस्ट्री ऑफ असम के तीन संस्करण लॉन्च किए जाएंगे और जिसके अंदर दो हज़ार बीस तक की राजनीतिक घटनाओं को शामिल किया जाएगा। यानी उस पुस्तक के तीन खंड आएंगे जिसके अंदर दो हज़ार पच्चीस तक ये तीनों खंड आ जाएंगे और इन तीनों खंडों के अंदर दो हज़ार बीस तक की जो भी असम की राजनीतिक घटनाएं हैं उनके बारे में चर्चा की जाएगी। पहले खंड के अंदर उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ इकहत्तर के बीच की जो भी राजनीतिक घटनाएं थी उनके बारे में चर्चा की गई है और इस पहले खंड का विमोचन कल हिमंत बिस्वा शर्मा के द्वारा किया गया है जो कि असम के मुख्यमंत्री हैं। ये हिमंत बिस्वा शर्मा की एक फोटो है। दो हज़ार तेईस की प्रमुख पुस्तकें और उनके लेखकों के बारे में अपन थोड़ा जान लेते हैं क्योंकि इनमें से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। एलन मस्क की एक पुस्तक आई थी वाल्टर ईसा कसम, ठीक है। नथिंग बट द ट्रूथ पुस्तक लिखी गई थी ऋषभ शाह के द्वारा। Monsoon a poem of love and longing पुस्तक है अभय कुमार की। How prime minister decide Neerja Chaudhary की पुस्तक है। Krishna the seventh sense A K Bhattacharya की पुस्तक है। India rising memorial of a scientist पुस्तक आर चिदम्बरम और सुरेश गंगोत्रा की लिखी हुई है। Vajpayee a ascent of the Hindu right उन्नीस सौ चौबीस से उन्नीस सौ सतहत्तर पुस्तक लिखी हुई है अभिषेक चौधरी की। तो ये कुछ प्रमुख पुस्तकें थी, उसके अंदर एक नई पुस्तक भी आप एड ऑन कर लेना। अब मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूं जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है और इसका राइट आंसर भी कल अपन विशेष चर्चा करेंगे डिटेल एनालिसिस के साथ। हाल ही में दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति कौन बने हैं? Elon Musk, Jeff Bezos, Bernard Arnault या इनमें से कोई नहीं। अगर इनमें से कोई नहीं आंसर है तो कौन है वो भी आप कमेंट बॉक्स में आप मुझे बता देना, तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। अगर आपको वीडियो की क्वालिटी और कंटेंट की क्वालिटी इसके साथ अगर आपको मेरी मेहनत अच्छी लगती है तो लाल वाला बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, बेल वाला आइकन प्रेस कर लेना जिससे प्रतिदिन सुबह छह बजे आपको Current Affair की क्लास के नोटिफिकेशन मिल जाएगी। इसके अलावा अदर सेशन के नोटिफिकेशन भी आपको सबसे पहले मिलते रहेंगे। किसी भी प्रकार की पीडीएफ या सूचना चाहिए तो मिलेगी Telegram channel पे, उसके लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Telegram channel का लिंक है, वहां से आप Telegram channel को जरूर ज्वाइन कर लेना। मिलते हैं फिर किसी नए सेशन के साथ, तब तक इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपनी पढ़ाई को जारी रखिए, स्वास्थ्य का ध्यान रखिए। टेक केयर, जय हिंद।